Hi beautiful soul family. Friends, अक्सर हम जो ज़िंदगी में लेसन सीख रहे होते हैं और बहुत सारी चैलेंजेस को क्रॉस करके आगे बढ़ रहे होते हैं, तो अक्सर अपने आप को बहुत अकेला महसूस करते हैं। कभी-कभी ऐसा पड़ाव आता है लाइफ में जब आपको लगता है कि आप हर चीज़ से बस अकेले ही जूझ रहे हैं और एक साथी की ज़रूरत है, कोई ऐसा इंसान जो आपको समझे, जो आपकी खुशियों को बढ़ाए और जिसके साथ मिल करके आप अपनी लाइफ को आगे बढ़ा पाएँ। इसका कोई you know कोई वो उम्र नहीं है, कोई वक्त नहीं है, ये कभी भी किसी के भी साथ हो सकता है। और इस वक्त जो एनर्जी मैं पिक कर रही हूँ कि बहुतों को वो हताशा है कि वो अकेले इस जर्नी को जी रहे हैं। और यहाँ पर मैं बता दूँ फ्रेंड्स कि आज की जो एनर्जी है कुछ इस तरह की है कि डिवाइन आपके लिए इस अकेलेपन की यात्रा को अब समाप्त करेंगे। जो भी आपको मेरे व्यूअर्स जिनको भी इस वक्त ऐसा लग रहा है जैसे ईश्वर you know सिर्फ आपके जो है कर्मा क्लेंस करवा रहे हैं, सिर्फ आपके कार्मिक लेसन्स ही चलते जा रहे हैं, तो आप इत्मीनान रखिए कि ये वक्त भी बहुत जल्दी पीछे जाने वाला है और आपको वो सपोर्ट मिलने वाली है जो आप हमेशा से चाहते थे। देखते हैं आज हमें यूनिवर्स क्या मैसेज देते हैं, डिवाइन हमें क्या बताना चाहते हैं। आप जिस किसी नाम से भी डिवाइन को पुकारते हैं, आप उनको ध्यान में रखकर मेरे मैसेजेस को देखेंगे तो आपको अपने आंसर्स ज़रूर मिल जाएंगे। आज हमारे पास बहुत खूबसूरत कार्ड्स आए हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट पहला जो सिंगल कार्ड आया है वो है number eight, archangel Raphael. Archangel Raphael जो है फ्रेंड्स, वो बहुत सारी हीलिंग और लाइट, uplifting light लेकर आते हैं। You know आपको जैसे ऊपर उठाने के लिए, आपको और हल्का बनाने के लिए। तो इस वक्त आर्कएंजल राफाएल आपके साथ काम कर रहे हैं और आपको ऊपर उठने में वो मदद कर रहे हैं। और आर्कएंजल राफाएल कहा जाता है कि वो एक ह्यूमन फॉर्म में आपके सामने आते हैं। तो इस वक्त जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, जैसा मैंने कहा कि आपको अगर अकेलापन फील हो रहा है, और देखिए हमारे पास कार्मिक ट्रेंच है, four of scrolls and one of roses commitment, जो हमारे क्लैरिफायर्स आए हैं।
तो एक तरह से आपने जैसे बहुत लंबा समय गुजारा है। आप देख सकते हो इस इंसान के फील्ड को आप अगर आप देखेंगे कितना बड़ा है और ये अकेला ही लगा हुआ है। तो इसी तरह से जैसे आपने बहुत लंबा वक्त गुजार दिया है अकेले अपने स्ट्रगल से जूझते हुए, अपने लेसन्स को लर्न करते हुए, अपने चैलेंजेस को ओवरकम करते हुए, और अब जो है ये ईश्वर की कमिटमेंट है जो आपकी तरफ है और वो आपको जो वो हेल्पिंग हैंड देने वाले हैं। तो जितना आपने दूसरों की मदद की है, जितना आपने दूसरों के लिए किया है फ्रेंड्स, अब आपके लिए कोई करने वाला है। तो ये वक्त है कुछ बड़ा अचीव करने की अपने पर्सनल लाइफ में, और जिसका दरवाज़ा खोल रहे हैं आर्कएंजल राफाएल। तो एक जो पुराना सपना या यू यूँ कहें कि कोई ऐसी डिज़ायर जो आपने पास्ट में छोड़ दी थी, वो एक बार फिर रिन्यू हो सकती है। You know आप किसी या तो किसी फैमिली मेम्बर से आप दोबारा रीयूनाइट हो सकते हैं जो आपकी बहुत मदद करेंगे, या फिर कोई ऐसा दोस्त दोबारा से आपकी लाइफ में आ सकता है, कोई लव इंटरेस्ट आपकी लाइफ में आ सकता है जो आपको सपोर्ट करेगा और आगे आपकी ज़िंदगी में आपकी मदद करेगा। तो अपने आप को अकेला बिल्कुल मत समझिए। यहाँ पे आर्कएंजल राफाएल हमें यही बताने आए हैं कि आप अपने आप को बिल्कुल अकेला मत समझिए, क्योंकि वो हमेशा आपके साथ हैं और आपकी जो लंबी यात्रा रही है तो अब कोई कमिटमेंट के साथ आ रहा है आपकी तरफ। और इस वक्त जो भी आपको सपोर्ट दी जाएगी वो बहुत ही लॉयल और कमिटेड सपोर्ट होने वाली है फ्रेंड्स। तो बहुत लंबे समय तक आपको वो सहारा प्राप्त होगा। तो बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी फ्रेंड्स। इस वक्त जो भी मेरे व्यूअर्स अकेले जूझ रहे हैं तो उनके लिए जो है सपोर्ट बहुत जल्द आने वाली है। और कहीं मत जाइएगा, क्योंकि मैं रेखा जैन जी के लिए एक कार्ड निकालूंगी गाइडेंस का, जिसमें आपके भी मैसेजेस हो सकते हैं। तो रेखा जैन जी, सबसे पहले तो बहुत बड़ा thank you uh, मेरे साथ इस जर्नी में रहने के लिए। और आपके लिए जो इतना ही खूबसूरत कार्ड आया है, six of keys in crescent moon, and number 19 का क्लैरिफायर है जो कि एक मेजर अरकाना कार्ड है, reflection. And then we have four of forces, spring and autumn. तो एक तरह से आप जो भी काम कर रहे हैं वो अब एकदम ग्रो करने के लिए बिल्कुल तैयार है। You know, uh, कोई भी फील्ड में, कोई भी एरिया में जहाँ पर भी आप इस वक्त एफर्ट डाल रहे हैं, आपकी एफर्ट जो है वो रंग लाने वाली है। अगर आप फिनेंशियली भी, अ, अपने आप को बहुत टाइट फील कर रहे थे तो अब समझ लीजिए कि उसमें भी आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, आपको न्यू अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, आपकी क्रिएटिविटी बढ़ सकती है इस वक्त, और आपकी रेपुटेशन, आपकी जो, अ, you know, आपका नाम और भी ज़्यादा जो है फ्लरिश करने वाला है। तो एक तरह से आपके, अ, कार्य क्षेत्र के लिए ये बहुत ही ब्यूटीफुल टाइम आ रहा है और आपका जो एक्सपेंशन है वो आपको ट्रैवल करवा सकता है या फिर आपका काम इतना ग्रो कर सकता है कि वो you know जैसे चारों दिशाओं में फैलना हम कहते हैं, इस तरह से फैल सकता है। और आप खुद भी लिटरली ट्रैवल कर सकते हैं इसके लिए। तो एक तरह से बहुत बड़ा बदलाव आप देखेंगे। आप जहाँ कहीं भी अटेंशन डाल रहे हैं इस वक्त, आप जो किस जो भी कर रहे हैं, जिस किसी काम में भी आपका पूरा फोकस है तो वो ग्रो कर रहा है। वो अभी कंप्लीट हुआ नहीं है, लेकिन अब आप देखेंगे धीरे-धीरे आने वाले वक्त में, जैसे आपके लिए मून फेजेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो आप you know new moon full moon को मेडिटेशंस ज़रूर करें और आप देखेंगे कि आपकी ग्रोथ जो है एवरी मून फेज के साथ अब बढ़ती चली जाएगी। तो बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज और आई थिंक ये बहुतों के लिए था आज का मैसेज फ्रेंड्स। तो अपना ध्यान रखें and more more love and light from Sonia.